Hello Friends, मैं विकास चौधरी स्वागत करता हूं आपका अपने यूट्यूब चैनल में। तो दोस्तों, गर्मियों का मौसम आ गया, तो गर्मियों के मौसम से बचने के लिए हमें cooler या फिर फ़ैन की ज़रूरत पड़ती है। तो आज का जो हमारा टॉपिक रहेगा दोस्तों, वो रहेगा एक ceiling fan के ऊपर, जिसको आप घर पे ईजिली और बहुत ही सस्ते प्राइस पे बना सकते हैं। और इसको ऑपरेट करना दोस्तों तीन वोल्ट से लेके नाइन वोल्ट तक किसी भी बैटरी या चार्जर या अडेप्टर से आप इजीली ऑपरेट कर सकते हो। और इसका जो टोटल खर्चा है दोस्तों, वो मुश्किल से तीस या चालीस रुपये में कंप्लीट बन के तैयार हो जाएगा। और ये एक सिंगल बेड या फिर एक सिंगल बेड या एक छोटे रूम के लिए बहुत ही कैपेबल है, तो आप इसको ईजिली बना भी लोगे। तो शुरू करते हैं। शुरू करने से पहले आपसे रिक्वेस्ट है कि आप video को पूरा ज़रूर देखें, video को लाइक ज़रूर करें। जिसने भी हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया वो सब्सक्राइब जरूर कर ले, साथ ही साथ बेल आइकन भी प्रेस कर ले लेटेस्ट वीडियो सबसे पहले देखने के लिए। तो सबसे पहले मैं यहाँ पे ले रहा हूँ पचास एम एम की पीवीसी पाइप। तो आप कोई भी साइज़ ले सकते हैं दोस्तों, पचास एम एम, चालीस एम एम या तिरसठ एम एम, क्योंकि इससे ज़्यादा ना लें। तो मैं यहाँ पे दो सेंटीमीटर का मार्क करके एक छोटा सा पीस हमें टुकड़ा चाहिए होगा, जो कि हमारे मेन पंखे का हब होगा, जहाँ पे हमारी मोटर फिट होगी। तो आपको ऐसे ही हेक्सा ब्लेड की हेल्प से काट सकते हैं दोस्तों। Hexa blade electrical hardware shop के ऊपर इजीली पाँच या दस रुपये के बीच में मिल जाती है। डबल साइड वाली दस रुपये की और सिंगल साइड वाली पाँच या आठ रुपये के आसपास मिल जाती है। और कटिंग करने के बाद आपको ऐसे ही रेती की हेल्प से इसको क्लीन कर लेना है दोस्तों, दोनों साइड से प्लेन सरफेस कर लेना है ताकि जो फिनिशिंग है वो अच्छी आए। ये देखिए, अब जितने भी कुछ उसमें पीवीसी पाइप के कुछ टुकड़े रह जाते हैं उसके अंदर, तो आप कटर की हेल्प से ऐसे निकाल सकते हैं। तो हम यहाँ पे एक पीवीसी की सीट लेंगे दोस्तों, और जो हमने दो सेंटीमीटर का टुकड़ा काटा था चालीस पचास एम एम का, उसको मार्क करके और हम एक एक टुकड़ा यहाँ पे काटेंगे। मैं यहाँ पे दो पीस काटूंगा दोस्तों, क्योंकि हमें दो टुकड़े चाहिए होंगे। मैं एक एक यहाँ पे आपको मैं काट के दिखा देता हूँ, दूसरा मैं वीडियो यहाँ पे स्किप कर दूँगा क्योंकि प्रोसेस सेम रहेगी उसकी। तो मेरे पास यहाँ पे कटर है दोस्तों, अगर आपके पास कटर नहीं है तो आप ज्वेलरी साथ से भी काट सकते हैं या फिर कोई भी नुकीली चीज़ से इजीली कट कर सकते हैं। तो जो पीस हमने काटा था उसको रेती के ऊपर मैंने एकदम प्लेन सरफेस करके और उस इंस्टेंट ग्लू की हेल्प से जो हमने दो सेंटीमीटर का पीस काटा था वो चिपका दिया है। तो ये देखिए, तो जैसे ही अगर आपकी इंस्टेंट ग्लू ज़्यादा रह जाती है तो ऐसे ऐसे आपके जितने भी जॉइंट हैं उसके ऊपर ऐसे गोल गोल घुमा के काट सकते हैं। तो मैं पे चिपकाने के बाद फेविटाइट का यूज़ करूँगा दोस्तों, उसको और ज़्यादा अच्छी मजबूती देने के लिए। अगर आपको ज़रूरत नहीं है तो ऐसा कुछ है नहीं, क्योंकि जो हमारा जो पंखे का ceiling fan का जो लोड है दोस्तों वो ज़्यादा नहीं रहेगा, वो सौ से डेढ़ सौ ग्राम के आसपास ही रहेगा। तो आपको फेविटाइट लगाने की ज़रूरत भी नहीं है। मैं तो एक्स्ट्रा सेफ्टी के लिए यहाँ पे मैं फेविटाइट का यूज़ कर रहा हूँ। अगर आपके पास फेवी फेविटाइट नहीं है तो आप सिंपल पाँच रुपये की इंस्टेंट ग्लू जो हमारी फेविक्विक आती है उसका यूज़ भी यहाँ पे कर सकते हैं।
तो ये देखिए, अब मैं हमें सेंटर पॉइंट चाहिए होगा। तो जो हमारा हमने जो पाइप यूज़ की थी दो सेंटीमीटर का जो पीस हमने लिया था वो 50 एम mm की है, यानी कि पाँच सेंटीमीटर की। तो हमें ढाई सेंटीमीटर का मार्क करके कंपास की हेल्प से और ये एक सर्किल निकाल लेना है। तो हमारा जो पाइप का है या जो हमने पीवीसी सीट काटी थी उसका सेंटर हमें मिल जाएगा। और दूसरी सीट के ऊपर मैं यहाँ पे जो मोटर का साइज़ रहेगा दोस्तों, मोटर मैं आगे आपको दिखा दूंगा, उस मोटर से थोड़ा सा एक सेंटीमीटर ज़्यादा हम साइज़ पे यहाँ पे कटिंग कर लेंगे। मैं यहाँ पे सर्कुलर कटर की यूज़ कटर का यूज़ कर रहा हूँ दोस्तों। अगर आपके पास ये नहीं है तो आप किसी भी चाकू से या फिर जो पाँच रुपये का पीवीसी कटर आता है उससे भी काट सकते हैं। तो ये देखिए, तो मैं यहाँ पे जो हमारा पहले से मैंने लगाया था उसके अंदर एक सेंटर होल कर लेते हैं। तो मैंने यहाँ पे ड्रिल मशीन से होल किया है, आप कोई भी नुकीली चीज़ से होल कर सकते हैं। ये देखिए, तो मैं यहाँ पे एक जो हमारा DVD Player रहता है दोस्तों, या फिर आपका जो डीवीडी या जो सीपीयू में लगता है, तो उसका भी यूज़, उसके अंदर जब भी आप मोटर निकालोगे तो उसके साथ एक गियर भी निकलेगा, यानी कि जो पुल्ली होती है वो भी निकलेगी, तो उसका यूज़ आप यहाँ पे कर सकते हैं। तो मैंने उस पुल्ली को यहाँ पे चिपका दिया है इंस्टेंट ग्लू की हेल्प से। तो ये देखिए, तो यहाँ पे जो मोटर मैं यूज़ कर रहा हूँ दोस्तों, मैंने पिछले वीडियो में आपको दिखाया भी था। मैंने ये हम मेरे डेस्कटॉप के ऊपर एक मेरा डीवीडी, डीवीडी राइटर था, उसके, उसके अंदर से मैंने पुल्ली और मोटर दोनों ही निकाली है। तो वो ही मोटर मैं यहाँ पे यूज़ करूँगा। और दोस्तों ये मोटर ख़राब नहीं आती, ये लॉन्ग लाइफ के लिए होती है, क्योंकि ये DVD Player हैं, ये काफ़ी टाइम तक चलते हैं, तो ये कभी ख़राब नहीं होता दोस्तों। तो ये आप इसका यूज़ कर सकते हैं। तो यहाँ पे जो मोटर के पीछे एक रेड कलर का मार्क रहता है दोस्तों, उसके ऊपर आप पॉजिटिव सिरा कनेक्ट कर दीजिए, यानी कि रेड वायर, और उसके अपोजिट वाले में ब्लैक वायर कनेक्ट कर सकते हैं, पॉजिटिव यानी प्लस और माइनस। और आगे जैसे ही हम बैटरी से कनेक्ट करेंगे, कुछ भी कोई दिक्कत होगी तो हम वायर एक्सचेंज करके उसको ईजिली कर सकते हैं। तो एक जो पीवीसी पाइप का जो टुकड़ा हमने काटा था बीच से जो सर्किल, तो उसको भी हम इसके ऊपर चिपका देंगे। तो हमारे जो मेन मोटर है, जो मोटर पंखे की जो मोटर है या ceiling fan की जो मोटर है, वो कंप्लीट हो गई है दोस्तों। अब मैं दोबारा यहाँ पे पीवीसी पाइप की पीवीसी पाइप ले रहा हूँ पचास एम एम वाली। यहाँ पे मैं आठ सेंटीमीटर का मार्क करूँगा, क्योंकि हमें आठ सेंटीमीटर, आप या कम या ज़्यादा कर सकते हैं। मैं आठ सेंटीमीटर की पंखुड़ी यहाँ पे यूज़ करूँगा। देखिए, तो मैं यहाँ पे एक यहाँ पे वीडियो मैंने थोड़ा फास्ट फॉरवर्ड कर दिया दोस्तों, क्योंकि ये सेम प्रोसेस मैंने आपको पहले दिखा दिए, क्योंकि बहुत से भाई मेरे को कमेंट करते हैं कि भाई आप पीवीसी पाइप कैसे काटते हो और उसको जो सीट बनाते हो वो कैसे बनाते हो, तो वो भी मैं आपको इसी में दिखा देता हूँ। तो ऐसे आपको कटिंग कर लेनी है। और पाइप के ऊपर पहले ही मैंने आपको मार्क कर दिया है, सेंटर में मार्क कर दिया, उसी सेंटर के अकॉर्डिंग मैं यहाँ पे बीच से उसी लाइन के ऊपर यहाँ पे हेक्सा ब्लेड की हेल्प से इसको कट कर लूँगा। और उसके बाद में गैस के ऊपर गर्म करके और सिंपल आप दो मिनट के लिए उसके ऊपर कोई भी फ्लैट भारी चीज़ रख दीजिए, प्लेट थाली जो भी है। ये देखिए हमारी जो सीट है वो कंप्लीट बन के तैयार हो गई दोस्तों। अब मैं इसके ऊपर मार्क कर लेता हूँ। मैं यहाँ पे 1.7 इंच और 1.5 इंच की। जो ऊपर की साइड हमारी रहेगी वो 1.7 इंच की रहेगी और जो नीचे की रहेगी दोस्तों वो रहेगी 1.5 इंचेस की। तो उसके अकॉर्डिंग ही मैंने यहाँ पे सेंटर पे मार्क कर लेता हूँ और जो जो भी मार्क मैंने यहाँ पे डैश डैश करके मार्क कर लेता हूँ वो हमारे पंखुड़ी के बीच की लाइन रहेगी। तो उसके अकॉर्डिंग ही हम आगे की प्रोसेस करेंगे। तो उस पर हम आधा आधा इंच का जो हमारा जो बॉर्डर होगा, यानी कि जो हमारी मोटर के ऊपर कनेक्ट होगा, तो जो कनेक्टर है वो हम यहाँ पे आधा आधा इंच का है यहाँ पे मार्क कर लेते हैं। और बाकी का जो ऊपर का जो पंखुड़ी का सिरा होगा दोस्तों, जो मोटर की साइड लगेगा वो 1.7 इंचेस का होगा और जो नीचे का रहेगा वो रहेगा 1.5 इंचेस का। तो इसी नाप के अकॉर्डिंग आप कोई भी पंखुड़ी इजीली बना सकते हैं। तो मैंने पूरी मार्किंग की प्रोसेस आपको बता भी दी है और करके भी दिखा दिया है दोस्तों। ये देखिए, ये जो फाइनल है ये मैं इसको जो भी हमारे जो मार्क निकल के आया है वो यहाँ पे मिला देता हूँ। अब मैं यहाँ पे आपको कट करके दिखा देता हूँ क्योंकि वीडियो काफ़ी लंबी हो जाती है, तो इसलिए मैं काट के फिर दिखाता हूँ आपको। तो ये देखिए, एक पंखुड़ी मैंने यहाँ पे अच्छी कट काट कर ली है, काट ली है और काटने के बाद उसको रेती से उसको अच्छे से मार्क करके रख लिया है। अब मैं इसी तरीके से तीन काटूंगा। तो पहले मैं आपको मार्क करके दिखा देता हूँ। जो भी मैंने एक सीट पहले काटी थी उसी सीट के ऊपर मैं दूसरी दो भी इसी के साथ मार्क कर देंगे और मार्क करके सेम उसी पैटर्न के साथ हम इसकी कटिंग कर लेंगे। ये देखिए, तो मैंने तीनों पंखुड़ियाँ यहाँ पे काट ली हैं दोस्तों। अब थोड़ा सा आपको यहाँ पे एक काम करना पड़ेगा। जो भी हमारे जो हम क्लॉकवाइज घुमाते हैं पंखे को, तो उसके अकॉर्डिंग जो भी आएगी तो उसको थोड़ा सा हमें टिल्ट करना है और जो पंखुड़ी का जो कनेक्टर है उसको भी थोड़ा सा टिल्ट करना है रिवर्स की साइड, और जो पंखुड़ी है उसको ऊपर की तरफ से थोड़ा सा फॉरवर्ड करना है गैस के ऊपर गर्म करके। तो ये देखिए, मैंने इसकी जो प्रोसेस है फोल्ड करने की वो कर दी है कंप्लीट। तो दोस्तों इसको ज़्यादा आपको टिल्ट नहीं करना है, थोड़ा सा ही करना है। अगर आप ज़्यादा करोगे तो हमारे जो फ़ैन का जो बैलेंस है वो अनबैलेंस रहेगा, तो उस लिए आप थोड़ा सा ही इसको टिल्ट करें। तो अब मैं डी की हेल्प से यहाँ पे 120 डिग्री के तीन एंगल यहाँ पे लूँगा, क्योंकि जो हमारा सर्किल है दोस्तों वो 360 डिग्री का है। अगर 360 में से आप तीन एंगल निकालते तो 120 डिग्री ही निकलता है। तो उसी अकॉर्डिंग आपको मार्क करना है तीनों एंगल, और उसी के ऊपर हमें जो हमारी पंखुड़ी हमने काटी है उसको ऊपर यहाँ पे चिपका देना है।
तो सेम इसी प्रोसेस के साथ आपको करना है दोस्तों। और इसका यूज़ आप एक सिंगल बेड के लिए कर सकते हैं दोस्तों, ज़्यादा तो नहीं होगा लेकिन एक सिंगल बेड के लिए इनफ फ़ैन होगा। और इसका जो बिजली का खर्चा है वो बिल्कुल कम आएगा, जितना आपका मोबाइल चार्ज करने में आता है उतना ही खर्चा इसका होगा। आप चाहें तो इसको रिचार्जेबल भी बना सकते हैं, बैटरी कनेक्ट करके आप रिचार्ज भी कर सकते हैं, पावर बैंक से भी इसको चला सकते हैं। तो मैं यहाँ पे इंस्टेंट ग्लू की हेल्प से इसको चिपका देता हूँ पंखुड़ियों को। तो प्रोसेस तीनों की सेम रहेगी दोस्तों, इसमें से अलग कोई स्पेशल आपको रॉकेट साइंस लगानी नहीं है। बस जो भी हमारे जो पंखुड़ी है उसका बीच का जो सेंटर है उसको ही हमारी पंखुड़ी के ऊपर या जो हमारी मोटर है उसके ऊपर जो सेंटर लाइन है उससे मिला के चिपका देना है। तो आप इसको दोस्तों पावर बैंक या फिर मोबाइल चार्जर या 9 वोल्ट की कोई भी बैटरी अडेप्टर उससे यूज़ कर सकते हैं। तो इसको मैं और हार्ड करने के लिए या और सेफ्टी के लिए मैं इसके ऊपर फेविटाइट का यूज़ कर रहा हूँ। तो अच्छे से इसको चिपका देने हैं। तो मैं यहाँ पे एक छोटा पीवीसी पाइप का टुकड़ा और ले रहा हूँ। ये आधा इंची का, आधा इंची पाइप है, पीवीसी पाइप जो बिजली फिटिंग के काम में आती है। तो इसको मैं मोटर के ऊपर ऐसे फिट कर देता हूँ और इंस्टेंट ग्लू की हेल्प से चिपका देता हूँ। तो इंस्टेंट ग्लू आपको यहाँ पे थोड़ी सी लगानी है दोस्तों, ज़्यादा ना लगा दें ताकि ज़्यादा मोटर की winding में चली जाएगी तो मोटर हमारी ख़राब हो जाएगी। तो ये देखिए हमारा जो ceiling fan है बनके तैयार है दोस्तों। तो अब मैं उसको एक यूएसबी केबल ले रहा हूँ, क्योंकि ये एक यूएसबी कनेक्टर है दोस्तों, उसके ऊपर मैंने वायर कनेक्ट कर लिया है। तो यहाँ पे हमें क्लॉकवाइज घुमाने के लिए मैं यहाँ पे नेगेटिव और पॉजिटिव पहले ही चेक कर लिया था। तो उसी अकॉर्डिंग अगर आप एंटी क्लॉकवाइज है तो आप वायर को, मोटर के जो वायर हैं वो उल्टे कर दीजिए, वो क्लॉकवाइज हो जाएगी। तो मैं एक बार आपको चला के दिखा देता हूँ। तो मैं यहाँ पे सिंपल मोबाइल चार्जर से ही कनेक्ट किया है दोस्तों। ये देखिए, तो हमारा जो फ़ैन है बहुत अच्छे से और क्लॉकवाइज घूम रहा है, कोई इसमें वाइब्रेशन नहीं है और अलाइनमेंट भी बहुत ही अच्छा हुआ दोस्तों। ये देखिए, तो अब आपको ऊपर की तरफ एक हुक लगाना पड़ेगा। तो उसके लिए मैं एक छोटा पीवीसी पाइप का टुकड़ा ले रहा हूँ। इसको आपको फोल्ड करके और जो हमने पीवीसी पाइप का जो टुकड़ा लगाया था मोटर के ऊपर उसके इंस्टेंट ग्लू की हेल्प से उसको चिपका देना है। काफ़ी मजबूत हो जाता है दोस्तों, क्योंकि हमारे फ़ैन की जो वेट है वो लगभग 100 ग्राम से ज़्यादा नहीं है। तो आपको ऐसे ही पीवीसी पाइप का टुकड़ा, अगर और ज़्यादा आपको सेफ करना है तो आप इसके ऊपर होल करके भी यूज़ कर सकते हैं। तो मैंने देखिए यहाँ पे चालू कर दिया है, इसको ऊपर लगा दिया है। देखने में काफ़ी सुंदर लग रहा है दोस्तों, और इसकी स्पीड है वो भी काफ़ी अच्छी है और इसकी हवा है वो भी बहुत ज़्यादा अच्छी है। तो आई होप video आपको अच्छा लगा होगा। तो एक बार आप घर पे ज़रूर ट्राई करें, आपको अच्छा लगेगा और आपका बिजली का बिल और आप बहुत फ़ायदा होगा आपको। आई होप दोस्तों video आपको काफ़ी पसंद आया होगा। अगर आप यहाँ तक आए हैं तो video को लाइक ज़रूर करके जाएं और अपने दोस्तों के साथ ज़रूर शेयर करें। तो मिलते हैं अगले कोई इंटरेस्टिंग टॉपिक के साथ। ऑल द बेस्ट, बहुत बहुत धन्यवाद आपका video देखने के लिए।